हेलो नमस्कार दोस्तों, मैं पंकज बिजलानी फिर से आपके सामने हाजिर हूँ और बहुत बहुत स्वागत करता हूँ आपका इस चैनल में। दोस्तों आज हम लोग डिस्कशन करने वाले हैं एक 6000 स्क्वायर फीट का प्लॉट है, बहुत ही Prime Location है जो कि आता है Pirangut में। चांदनी चौक से कनेक्टेड है, हिंजवाड़ी फेज 3 से कनेक्टेड है और आने वाले Pune के जो रिंग रोड है उससे भी कनेक्टेड है। तो ये प्लॉट है टोटल 6000 स्क्वायर फीट का रीसेल का प्लॉट है। डायरेक्टली मैंने जो हमारे क्लाइंट है उनका नंबर भी ऐड किया हुआ है, you can directly talk to him also. And अच्छी बात यह है कि ये प्लॉट पूरा रोड टच है, बेस्ट फॉर the showroom है, best for the commercial property है, गोडाउन बनाने के हिसाब से है और एक अच्छा रेंटल ईड यहाँ से जनरेट किया जा सकता है आज की डेट में भी। और अच्छी बात यह है इस प्लॉट के बगल में ही एक अच्छा वेल नोन होटल है जो कि ऑलरेडी ऑपरेशनल है और काफ़ी ही मतलब बिजी रोड है, मेन पोर्ट रोड पे ये प्लॉट आता है। तो बिना टाइम वेस्ट किए डायरेक्टली चलते हैं, चेकआउट करते हैं ये प्लॉट को एंड देखते हैं कैसा ये प्लॉट है। तो फ्रेंड्स मैं डायरेक्टली आपको लेके आया हूँ लोकेशन पे। This is the location. आपको करना कुछ नहीं है, होटल ग्रीन डेल Pune, ये जो आप देख रहे हैं मैंने हाईलाइट किया हुआ है, जो अभी कर्सर रखा है, होटल ग्रीन डेल Pune आपको सर्च करना है। इसको लग के ही ये प्लॉट है और डायरेक्टली मेन रोड पे ये प्लॉट है। मैं आपको पूरा मार्क करके दिखा देता हूँ कि कैसे ये प्लॉट है। ऑलमोस्ट पूरा 6000 स्क्वायर फीट का ये प्लॉट है। इस तरह से ये फ्रंटेज है ऑलमोस्ट। मैं एक मिनट पूरा आपको अच्छे से मार्क करके बता देता हूँ। तो ऑलमोस्ट 40 फीट का फ्रंटेज है प्लॉट को और इस तरह से ये पूरा रेक्टेंगल प्लॉट है। ये अब देखेंगे कि ऑलमोस्ट 6000 स्क्वायर फीट का ये पूरा प्लॉट है और रोड भी काफ़ी अच्छा बन चुका है। ये रोड की मैं कंडीशन आपको दिखाऊं तो मैं रोड भी आपको दिखा देता हूँ। आपको करना कुछ नहीं है, आपको इधर होटल ग्रीन डेल सर्च करना है गूगल मैप्स पे और डायरेक्टली आप लोकेशन पे आ जाएंगे।
आप देखें तो मैं आपको एग्जैक्ट वो भी दिखा देता हूँ कैसी अभी लोकेलिटी है वहाँ पे और कैसा रोड बन चुका है। तो इस तरह से ये पूरा प्रॉपर रोड है और यहाँ से चांदनी चौक हार्डली मतलब 15-20 मिनट का ही ड्राइव है। और यहाँ से ये सीधा पोर्ट जाता है आगे, और ये थोड़ा ही आगे होटल ग्रीन डेल है जो मैंने अभी गूगल में डाला था। और इस तरह का ये प्रॉपर रोड है। ये नेशनल हाईवे है, जैसा कि आप लिखा है नेशनल हाईवे 753F। तो और ये डायरेक्ट पोर्ट को भी जाता है, देखिए पोर्ट को रोड जाता है आगे। तो आप खुद समझ सकते हैं कि कितना प्रोमिनेंट ये एरिया है। और टोटल जो प्लॉट है, what buyer is asking, the seller is asking 75 lakhs, 75 lakh में आप ये 6000 स्क्वायर फीट का प्लॉट ले सकते हैं। और जैसा कि मैंने आपको बताया होटल ग्रीन डेल के जस्ट बगल में ये होटल ग्रीन डेल है। इस तरह का वहाँ पे एक अच्छा रिजॉर्ट टाइप का बड़ा होटल है। और ये ज़्यादा दूर नहीं है, सिटी से भी ज़्यादा दूर नहीं है, हिंजवाड़ी से भी ज़्यादा दूर नहीं है। और इस तरह का ये पूरा यहाँ पे डेवलपमेंट ऑलरेडी हो रखा है। ये प्लॉट के थोड़ा आगे ही सिम्बायोसिस का कैंपस भी है। थोड़ा सा आप आगे जाएंगे तो there is a Symbiosis. और ये आप देखेंगे काफ़ी बड़ी बड़ी कंपनीज भी हैं। India की सबसे बड़ी केमिकल कंपनी भी है टाटा केमिकल्स। ये टाटा केमिकल है ये जो आप देख रहे हैं। मैं आपको इस पर भी कर्सर रख के दिखा सकता हूँ। ये टाटा केमिकल्स का एंट्रेंस है, यहाँ से थोड़ा सा आगे जाके टाटा केमिकल का एंट्रेंस आता है। और टॉक्स प्रेजोटेक्निक करके एक कंपनी है। ये सब मतलब अच्छा डेवलप्ड एरिया है। ऐसा नहीं है कि आपको वहाँ पे रेंटल्स का कोई इशू आएगा या आपको कुछ मतलब इमीडिएट भी आप अच्छा खासा कुछ कर सकते हैं यहाँ पे। जैसे अगर आप कुछ करते हैं, आपको गोडाउन बनाना है या आपको ओवरऑल एक वहाँ पे शोरूम टाइप का कुछ सेटअप करना है, तो आप इजीली यहाँ पे कर सकते हैं। मैं आपको सिम्बायोसिस का भी दिखा देता हूँ। सिम्बायोसिस भी हार्डली यहाँ से 1 मिनट के डिस्टेंस पे, इनफैक्ट प्लॉट के बाद में ये सिम्बायोसिस का पूरा कैंपस है। सिम्बायोसिस के काफ़ी कैंपसेस है Pune में। ये भी वन ऑफ the एक कैंपस है जो कि प्लॉट से हार्डली 500 मीटर्स के आगे आता है। प्लॉट्स की लोकेशन की बात करूं तो लोकेशन जैसा कि मैंने आपको बताया, घोटावड़े फाटा जो मेन फाटा है पोर्ट रोड पे, उससे हार्डली 1-1.5 किलोमीटर का डिस्टेंस आता है। ये घोटावड़े फाटा आ गए और यहाँ से हम लोग अगर डायरेक्शन चूज़ करते हैं, चूज़ ऑन the map कर लेते हैं। घोटावड़े फाटा से जो मेन फाटा है वहाँ से भी नज़दीक है ये काफ़ी प्लॉट, तो हार्डली 3-4 किलोमीटर आता है घोटावड़े फाटा से और 8 मिनट का डिस्टेंस है। और घोटावड़े फाटा भी मेन पोर्ट रोड पे, ये प्लॉट भी मेन पोर्ट रोड पे। घोटावड़े फाटा भी आपको मैं दिखा देता हूँ किस तरह से डेवलप्ड हो चुका है घोटावड़े फाटा। ये आप देखेंगे पूरा डेवलप्ड है ये, मतलब यहाँ पे बड़े बड़े बैंक्स सब, HDFC bank, ICICI bank, पूरा फैसिलिटीज़ है। यहाँ से 8 मिनट का डिस्टेंस है बाय ड्राइव। तो आपको सोच सकते हैं कि प्लॉट का, और इस तरह से ये पूरा सिटी एरिया हो गया। इसी रोड पे स्काई आई का टाउनशिप है, परांजपे का टाउनशिप है, बड़े बड़े टाउनशिप्स हैं इसी रोड पे। और इनफैक्ट अंदर भी है अपना ये प्लॉट तो रोड पे है, काफ़ी अंदर भी आप देखेंगे पूरा ये आबादी वाला क्षेत्र हो गया है। अगर हम लोग इसको हिंजेवाड़ी फेज़ 3 से काउंट करते हैं, हिंजेवाड़ी फेज़ 3 से, वहाँ से भी कनेक्टिविटी काफ़ी अच्छी है। हिंजेवाड़ी फेज़ 3, तो हिंजेवाड़ी फेज़ 3 से हार्डली आधे घंटे का ड्राइव है, जबकि मैंने अंदर का लिया है। अगर मैं पॉइंट लेता था तो और 20 मिनट का ही ड्राइव रहता था। इसको हम लोग ऐसा भी कर सकते हैं। तो हिंजेवाड़ी फेज़ 3 से भी 20 मिनट का ड्राइव है। और अगर कोथरूड से देखें, चांदनी चौक से, हिंजेवाड़ी फेज़ 3 से देखेंगे 23 मिनट आ रहा है प्लॉट का। और अगर इसका डिस्टेंस हम लोग कोथरूड से देखते हैं, जो कि one of the centre point है Pune का, तो ये कोथरूड का पॉइंट है। कोथरूड से भी हार्डली 30-40 मिनट का डिस्टेंस आता है, जो कि अभी ये रोड का काम होने वाला है बुकुम में, तो उसके बाद तो और डिस्टेंस कम हो जाएगा। तो ओवरऑल काफ़ी ही अच्छा प्लॉट है, पूरा रेक्टेंगल प्लॉट है, मेन रोड पे प्लॉट है, 40-50 फीट का फ्रंटेज है आपको, और बड़ी बड़ी कंपनीज़ हैं आजू बाजू में। अगर आप कुछ रेसिडेंशियल कॉम्प्लेक्स भी बनाते हैं या यहाँ पे आपने शेड भी डाल दिया, गोडाउन भी डाल दिया, तो we have numbers of enquiries जो गोडाउन देख रहे हैं, तो अच्छा खासा गोडाउन का रेंटल्स भी आपको स्टार्ट हो जाएगा। प्लॉट का जो आस्किंग है वो 75 लैक्स है फॉर अ 6000 स्क्वायर फीट। तो प्राइस भी I don't think कि ज़्यादा है। आप देखेंगे तो प्राइस आपका ऑलमोस्ट कितना आ जाता है, मैं आपको एग्जैक्ट प्राइस भी बता देता हूँ, 75 lakhs divide by 6000, तो 1250 का प्राइसिंग है। It's not that much क्योंकि रोड टच प्लॉट है। अभी यहाँ पे काफ़ी दूसरे जो NA plots चल रहे हैं वो लोग बेच रहे हैं 3,500-4,000 रुपये से, जबकि वो NA है, उनका पर्पज़ अलग है। This is something कि नेशनल हाईवे पे है तो आप कुछ commercial activities, hotel, godown, restaurant ऐसा कुछ आप कर सकते हैं। फिर से एक बार मैं आपको दिखा देता हूँ किस तरह का ये ओवरऑल लोकेलिटी है। ये होटल समीर के जस्ट सामने आता है और होटल ग्रीन डेल के ये एक होटल समीर है, जबकि इनका सेटअप काफ़ी बेसिक है, बट तभी भी यहाँ पे इनका अच्छा बिजनेस होता है because crowd बहुत है। जो भी लोग मुलशी जाते हैं, जो भी लोग आगे दिघी पोर्ट जाते हैं, मुंबई गोवा एक्सप्रेस वे जाते हैं, उनके लिए ये रोड कनेक्टिविटी देता है। तो उस हिसाब से this is something कि काफ़ी बिजी रहता है। मुलशी तो काफ़ी अच्छा टूरिस्ट डेस्टिनेशन है, तो सब गाड़ियाँ इसी रोड से जाती हैं। और जैसा कि आपने देखा कि कितनी ज़्यादा यहाँ पे ट्रैफिक रहता है, यहाँ पे आप देखेंगे Pirangut चौक पे मैंने जो बताया आपको कितना ट्रैफिक रहता है यहाँ पे। तो काफ़ी ही अच्छा एरिया हो गया है, ओवरऑल क्राउडेड एरिया हो गया है, काफ़ी वॉकिंग्स हैं इस रोड पे। तो उस हिसाब से ये रोड टच प्लॉट बहुत ही प्रॉफिटेबल है क्योंकि वॉकिंग्स ज़्यादा हैं। आप समझ रहे हैं सर, आप अगर गोडाउन बनाते हैं, होटल बनाते हैं, तो वहाँ पे ऐसा वॉकिंग्स चाहिए रहता है जो गाड़ियाँ आपको दिख रही हैं, तो ये सब गाड़ियों से भरा हुआ रहता है वो रोड। तो पोर्ट कितनी बसेस जाती हैं सब इसी रोड से जाती हैं। दिघी पोर्ट पे जितने भी ट्रेवलर्स जाते हैं सब इसी रोड से जाते हैं। मुलशी में जितने भी टूरिस्ट जाते हैं सब इसी रोड से जाते हैं। तो वॉकिंग्स is very good. तो this plot is very good for the commercial purpose and I hope मैं ये प्लॉट का आपको इंसाइट दे पाया हूँ। और जो टाइटल में नंबर दिया हुआ है उस पर आप कॉल करिए। जीरो ब्रोकरेज है इसमें, कोई ब्रोकरेज नहीं है। मैं आपको डायरेक्ट क्लाइंट से कनेक्ट कर रहा हूँ just because they need a fund urgently. वैसे ये प्लॉट का वैल्यू तो मेरे ख्याल से 90 लैक्स में भी इजीली जा सकता है, बट उनको अभी फंड की सख्त ज़रूरत है तो वो 75 लैक्स में दे रहे हैं। And this price is non negotiable, मैंने बात की, और there is no brokerage, no consultancy fee. हाँ, if you need my support I am always there for you, because ये प्लॉट हमारे, मैं जिस कंपनी से एसोसिएट हूँ उसी से गया हुआ है, तो टाइटल की भी कोई टेंशन नहीं है। Title is also crystal clear. Apart from that, if you need any support for buying this plot, I am always available. And और कोई क्यूरी हो आप डायरेक्ट क्लाइंट से भी बात कर सकते हैं एंड हमसे भी आप कोऑर्डिनेट कर सकते हैं। तो I hope दोस्तों मैं कुछ इंसाइट दे पाया हूँ। Thank you so much अभी तक आप इस वीडियो में बने हुए हैं। And bye, take care, have a good day.